मणि रोकना चाहेंगे, आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, सीधी तस्वीरें आ रही हैं गुजरात से, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज वोट डालने के लिए पहुंचे हुए हैं। एक्सक्लूसिव तस्वीरें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की वोट डालने के लिए पहुंच रहे हैं। आपने गृह मंत्री अमित शाह को वोट डालते हुए देख लिया है और अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वोट करने के लिए पहुंचे हुए हैं। चाक चौबंद सुरक्षा व्यवस्था इस बीच अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने के लिए पीएम खुद पहुंच गए हैं गुजरात। आज आगे कई जनसभाएं होने वाली हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, लेकिन उससे पहले ये देखिए प्रधानमंत्री का स्वागत अब कर रहे हैं गृह मंत्री अमित शाह। वोट करने के लिए पहुंचे हुए हैं गुजरात। हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं और बातचीत के लिए सीधे रुख करते हैं। हमारे साथ बीजेपी के प्रवक्ता संजय चौधरी जी जुड़े हुए हैं, उनसे ले लेते हैं इसके ऊपर एक जल्दी से टिप्पणी। संजय चौधरी, तस्वीरें आप भी देख रहे होंगे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने के लिए गुजरात पहुंच चुके हैं और सबसे पहले उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ही लोगों से अपील कर डाली थी और अपने ऊपर भी ये बात लागू करते हुए सुबह सवेरे ही वोट करने के लिए पहुंचे हुए हैं। आपका पहला रिएक्शन इन तस्वीरों को देख के?
देखिए, मोदी जी जो कहते हैं उसको सबसे पहले अपने ऊपर लागू करते हैं। ये इस बात का प्रतीक है कि सुबह सबसे पहले वो, वो वोट डालने के लिए पहुंच गए हैं। अपने ऊपर लागू करना और जो निर्णय है उसको बेहतर करके दिखाना मोदी इसके प्रतीक हैं। गुजरात में भारतीय जनता पार्टी 100% रिजल्ट के साथ अपनी जीत दर्ज करती है। ये बताने के लिए पर्याप्त है कि कैसे उन्होंने अपने राज्य को बेहतर आधार पर और शत प्रतिशत जीत के आधार पर तय किया है। निश्चित रूप से इसका मोटिवेशन पूरे देश में मिलेगा, जिस प्रकार प्रधानमंत्री जागरूकता के साथ न केवल अपील कर रहे हैं बल्कि उस अपील पर वो खुद भी खरे उतर रहे हैं।
हम्म।
निश्चित रूप से जो मोटिवेशन उन्होंने दिया है उस मोटिवेशन का असर दिखाई देगा। और आज उत्तर प्रदेश के जिस प्रकार के तीसरे चरण में दस सीटों का चुनाव है, अभी मैं सुन रहा था समाजवादी पार्टी के रामगोपाल जी को, उन्होंने सन्निपात की बात की थी। सन्निपात तो समाजवादी पार्टी में है। खुद शिवपाल जी इस बात की अपील करते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की जीत होनी चाहिए और बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी की सरकार।
लेकिन संजय जी, डिंपल यादव की जीत को लेकर बेहद आश्वस्त वो नजर आए और उनका कहना है कि अब पांच लाख से ज्यादा वोटों से जीतेंगी, मार्जिन और ज्यादा बढ़ जाएगा।
देखिए, 2019 के चुनाव में भी वो डिंपल के लिए ऐसे ही आश्वस्त थे और डिंपल 2019 का लोकसभा चुनाव हारी थी। ये बात इस बात का प्रमाण है। पिछले बार सहानुभूति के आधार पर वो जरूर जीत गई थी, लेकिन 2019 में हमने देखा है कि डिंपल खुद चुनाव लड़ी थी और चुनाव में उन्हें हार का सामना करना पड़ा था।
हम्म।
2019 में इस 10 में से 8 सीट भारतीय जनता पार्टी ने जीती थी। 2019 में बहुजन समाज पार्टी जो लगभग साढ़े बारह परसेंट का वोट शेयर रखती थी वो समाजवादी पार्टी के साथ थी। आज वो साढ़े बारह परसेंट का वोट समाजवादी पार्टी के साथ नहीं है।
ठीक है सर, आज पूरा दिन है उम्मीदवारों के ऊपर चर्चा करने का, लेकिन जो तस्वीरें हम दिखा रहे हैं अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, देखिए जब देश का प्रधानमंत्री खुद जनता के बीच में उतर के वोट करने के लिए जाता है तो ये संदेश साफ है, लोगों के बीच उत्साह भी बढ़ता है।
लोग।
लेकिन बात यहां पर पिछले दो चरणों के मतदान के वोट प्रतिशत की की जानी चाहिए। अशोक यादव जी, आप इन तस्वीरों को देख रहे होंगे, यहां पर पीएम एक संदेश तो दे रहे हैं, लेकिन हम पिछले दो मतदान जो हो चुके हैं, दो चुनाव चरण जो हो चुके हैं, उनमें गिरता हुआ वोट प्रतिशत भी देख रहे हैं।
देखिए कंचन जी, अभी तक जो दो चरण के मतदान हो गए हैं उसमें 102 और 88 और आज जो है उसमें तिरानवे सीटों का है, लगभग दो सौ तिरासी सीटें इसमें आज हो जाएंगी। और जैसे जैसे स्टेप चुनाव का बदल रहा है, चुनाव का चरण आगे बढ़ रहा है, भारतीय जनता पार्टी की स्ट्रेटजी भी लगातार या कर ली गोल पोस्ट भी उनकी लगातार चेंज हो रही है। पहले वो कहते थे अब की बार 400 हार, फिर कहते थे मोदी की गारंटी, लेकिन आप देखेंगे कि पहले चरण के बाद जो 400 पार का नारा इनका एकदम बिल्कुल गायब हो गया है। 400 पार के नारा कोई नहीं बता रहा है। अभी जो मोदी गारंटी की बात कोई नहीं कर रहा है, क्योंकि जब मोदी गारंटी की बात होती है तो लगातार बहुत सारी गारंटियां दिमाग में कौंधती हैं कि किसानों के ऊपर थार चढ़ाने की गारंटी है, नौजवानों को अग्निवीर बनाने की गारंटी, पेपर लीक की गारंटी, अग्नि और आरक्षण लूट की गारंटी है, और देश नहीं बिकने दूंगा का नारा देकर के पूरे देश के सरकारी संसाधनों को बेच डालने की गारंटी है।
ठीक है, मैं आपको रोकना चाहूंगी अशोक यादव जी, ये तस्वीरें जो दिखा रहे हैं इनके बारे में अपने दर्शकों को बता देते हैं।
तो।
ऑटोग्राफ दे रहे हैं, ये जो तस्वीरें बना के लेकर आए हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भेंट करने के लिए, उस पर ऑटोग्राफ दे रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने प्रशंसकों को। भारी संख्या में यहाँ पर लोग पीएम को देखने के लिए, उनकी एक झलक पाने के लिए, उनका अभिनंदन करने के लिए पहुंचे हुए हैं, क्योंकि आज गुजरात में अपने गृह राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मौजूद हैं। न सिर्फ प्रधानमंत्री बल्कि गृह मंत्री अमित शाह भी, क्योंकि आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण है। एक तरफ कई उम्मीदवार, कई वीवीआईपी उम्मीदवार जो उनकी प्रतिष्ठा दांव पर लगी है, वहीं कई ऐसे वीवीआईपी वोटर्स हैं जो आज कैमरे में आपको दिखने वाले हैं। सबसे बड़ा चेहरा, इससे बड़ा चेहरा देश का नहीं हो सकता है। प्रधानमंत्री देश के जो हैं वो वोट करने के लिए अपने गृह राज्य पहुंचे हुए हैं, जहां से तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। गृह मंत्री अमित शाह भी उनके साथ मौजूद हैं। तो ऐसे में बहुत जरूरी महत्वपूर्ण संदेश देती हुई तस्वीरें हैं कि आप लोग भी अपने घर से बाहर निकलिए और अपने मताधिकार का इस्तेमाल जरूर करिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कॉन्स्टिट्यूएंसी यानी कि वाराणसी में उनके लोकसभा क्षेत्र में सातवें चरण में मतदान होना है, वहां भी आपको नजर आएंगे। लेकिन उससे पहले आज अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने के लिए पहुंचे हुए हैं प्रधानमंत्री गुजरात, जहां से सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। देश के 11 राज्यों की आज तिरानवे सीटों पर मतदान हो रहा है, जहां पर कई वीवीआईपी चेहरे आपको आज अपनी किस्मत आजमाते हुए नजर आएंगे। साथ ही आज वीवीआईपी वोटर्स जो हैं वो मताधिकार करते हुए भी नजर आएंगे। एक और बहुत ही सुंदर तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं, छोटा सा बच्चा पीएम तक पहुंच गया। देखिए, उसको हटाया भगाया नहीं, उसको गले लगाया, प्यार किया और उसके साथ तस्वीर भी खिंचाई। तो ये खूबी आप कह सकते हैं पीएम की, जो उनको भीड़ से अलग बनाती है।
तो लगातार एक्सक्लूसिव तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं। मतदान करने के लिए pm modi पहुंचे हुए हैं। अमित शाह की कॉन्स्टिट्यूएंसी में Ahmedabad में ये मतदान करने के लिए प्रधानमंत्री पहुंचे हुए हैं और जाहिर सी बात है कि अमित शाह के लिए मतदान वो करेंगे, वोट कास्ट करेंगे और उसकी तस्वीर आप देख रहे हैं। और अब ये देखिए बूथ के अंदर चले गए प्रधानमंत्री, इससे पहले बाहर उनके समर्थकों का, उनसे उन्हें देखने वालों का, उनसे मिलने की चाहत रखने वालों का जमावड़ा लगा हुआ था और अब उसके बाद अब अंदर एंट्री ली है, अब बूथ के अंदर एंट्री ली है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। और जाहिर सी बात है कि प्रधानमंत्री जब वोट कास्ट करने के लिए बिल्कुल आ, कह सकते हैं कि बहुत ही साधारण तरीके से आए हैं, तो ऐसे में लोगों का जमावड़ा लगना लाजमी है, उत्साह लोगों में होगा, ये जाहिर सी बात है। तो Ahmedabad में वोट कास्ट कर रहे हैं अपना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह यहां से कैंडिडेट हैं, उनके सामने कांग्रेस पार्टी की उम्मीदवार सोनल हैं और यहां पर अमित शाह के लिए वोट करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे हुए हैं। तो ये देख सकते हैं तस्वीरें आप, जहां पर कुछ लोगों से बात भी करते हुए, मुलाकात करते हुए, क्योंकि अपना गृह राज्य है तो बहुत सारे यहाँ पर जानकार हैं प्रधानमंत्री के, तो उनसे बातचीत भी करते हुए और अब अपना वोट कास्ट करेंगे। नीली स्याही उनकी उंगली पर लगी हुई आज आप देखेंगे मतदान करते हुए इस वक्त सीधी लाइव तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर हैं। एक्सक्लूसिव तस्वीर News18 आपको लगातार दिखा रहा है। तो देखिए जो पूरा प्रोसीजर रहता है वोट कास्ट करने का, जिस तरह से ये पूरा डेस्क बनाया गया है तो उस तरह से प्रधानमंत्री लगातार आगे बढ़ रहे हैं और पहले उन्होंने वो स्लिप ली और उसके बाद अब आगे साइन करते हुए प्रधानमंत्री, जिसके बाद वोट कास्ट करेंगे, अपने मत का इस्तेमाल करेंगे। साथ ही साथ एक बड़ा संदेश इसके जरिए जाता है। और ये देखिए नीली स्याही लगा दी गई प्रधानमंत्री की उंगली पर, वोट कास्ट कर दिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपना। और ये नीली स्याही लगाने के बाद अब वोट कास्ट करने के लिए जा रहे हैं। तो ये देखिए पूरे तरीके से कॉन्फिडेंशियल रखा जाता है इस चीज को कि आपने किसको वोट किया है। और अमित शाह की कॉन्स्टिट्यूएंसी में है इस वक्त pm modi, तो यहाँ पर वोट कास्ट करते हुए Ahmedabad में आप देख रहे हैं pm narendra modi को। तो नीली स्याही पहले उनकी उंगली पर लगाई गई, अब उन्होंने अपना वोट कास्ट किया और अब बाहर निकल गए। तो मत, अपने मत का इस्तेमाल कर चुके हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी।
श्रीम, आपने देखा कि खासकर तीसरे चरण के मतदान पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनता के बीच में ज्यादा नजर आए और दो ऐसे मुद्दे उन्होंने पकड़े जिस पर उन्होंने विपक्ष को घेरा, सिर्फ कांग्रेस को घेरा, विरासत टैक्स और मंगलसूत्र।
हम्म।
ये वो दो मुद्दे जिस पर मुखर होके प्रचंड तरीके से विपक्ष को घेरते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी हर रैली में नजर आए हैं और सफाई देनी पड़ गई इस मुद्दे के ऊपर कांग्रेस पार्टी के दिग्गजों को भी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वोट कर चुके हैं और वोट करने के बाद देखिए आज भी, आज से अब आगे, आज कल परसों जो उनकी जनसभाएं होने वाली हैं उनमें उनकी तैयारी पक्की है, क्योंकि अब चार चरणों का मतदान बच गया है जिन पर अपनी जीत पर, अपने कैंडिडेट्स की जीत पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूरी तरह से आश्वस्त हैं। आप उनके जो जनसभाएं देख रहे हैं, pm modi को उन जनसभाओं में सुन रहे हैं, एक एक मुद्दा जो जनप्रतिनिधियों के मुंह से निकलता है उस पर विपक्ष को घेरते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आते हैं नजर। हमारे साथ मेहमान बने हुए हैं, इन तस्वीरों पर और जानकारी और बातचीत हम कर लेते हैं संजय चौधरी जी से, प्रवक्ता बीजेपी हैं, वो हमारे साथ इस समय मौजूद हैं इस हमारे चर्चा में। संजय चौधरी जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वोट कर चुके हैं। हमने देखा कि तीसरे चरण के मतदान के लिए उन्होंने दो महत्वपूर्ण मुद्दे पकड़ लिए विपक्ष को घेरने के लिए, एक मंगलसूत्र और एक विरासत टैक्स का। ये दो मुद्दे आपको लगता है कि विपक्ष को घेर गए होंगे और जो 400 पार का नारा जो लगाया जा रहा है बीजेपी की तरफ से वो सत्य साबित होगा?
देखिए, निश्चित रूप से प्रधानमंत्री जी ने न केवल अपनी सकारात्मक बातों को बल्कि विपक्ष के एजेंडे में छुपे हुए कुछ हिडन एजेंडेज को निश्चित रूप से जनता के सामने रखा है। और जिस प्रकार से विपक्ष की एक मनोवृत्ति है कि कैसे देश के अंदर एक ऐसे तंत्र को लेकर आया जाए, कुछ ऐसे विदेश के कानून हैं जिनको ले, लेकर आया जाए और संपत्ति के बंटवारे को लेकर एक जो वो कहते हैं कि पूरे देश का हम एक्सरे करेंगे, इन चीजों को लेकर कहा है। और ये चीजें इन विपक्ष के घोषणा पत्रों का हिस्सा है।
हम्म।
समाजवादी पार्टी ने भी अपने जिस आरक्षण की बात करते हैं, पिछड़ों को आरक्षण देने के लिए उन्होंने अपने घोषणा पत्र में कहा है कि अगर हम आए तो महिला आरक्षण जो देंगे उसमें मुस्लिम महिलाओं को भी आरक्षण देंगे। ये संविधान में दी गई भावनाओं के निश्चित रूप से खिलाफ है कि धर्म के आधार पर आरक्षण का भारत का संविधान विरोध करता है और उस आरक्षण को देने के लिए समाजवादी पार्टी अपने घोषणा पत्र में जिक्र करती है।
हम्म।
तो विपक्ष के एजेंडे के हिडन एजेंडे को प्रधानमंत्री जी ने सामने रखा है। निश्चित रूप से पक्ष और विपक्ष दोनों की बातों को सामने रखते हुए प्रधानमंत्री ने अपना आदर्श भी प्रस्तुत किया है कि कैसे आज जब वो सवा सात बजे, साढ़े सात बजे वोट देने के लिए आ गए हैं, वोट दे दिया है, तो विपक्ष के बड़े नेता इस समय सो रहे होंगे।
जी।
ये बताने के लिए पर्याप्त है कि वो अपना आदर्श स्थापित करते हैं, बेहतर आधार पर उस आदर्श।
यानी कि आपका कहना है कि एक बड़ा संदेश यहाँ पर प्रधानमंत्री ने दिया है सुबह सवेरे वोट कास्ट करके। आगे भी कुछ शेड्यूल यहाँ पर प्रधानमंत्री के रहने वाले हैं जहाँ पर प्रचार करते हुए प्रधानमंत्री नजर आएंगे। अमित शाह भी अभी प्रचार के लिए जाएंगे। तो सुबह सवेरे सबसे पहले अपना वोट कास्ट किया है उन्होंने और उसके बाद जो है अब आगे प्रचार की कमान संभालेंगे। सौरभ दुबे जी राजनीतिक विश्लेषक लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सौरभ जी, क्या कह सकते हैं ऐसा कि सुबह सवेरे मतदान करना एक बड़ा संदेश होता है? जैसा कि हमने देखा था कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी कहा था कि पहले मतदान फिर जलपान, यानी कि अपने बाकी काम आप बाद में कीजिए, सबसे पहले आज का जो इंपॉर्टेंट दिन है उसकी अहमियत को समझिए और अपना वोट कास्ट कीजिए।
बिल्कुल, देखिए एक छोटी सी घटना मैं बताता हूँ आपको। रामकृष्ण परमहंस के पास एक आ, आती है अपना बच्चा लेकर के, एक माँ जो है वो कहती है गुरुजी ये गुड़ बहुत खाता है तो गुड़ इसको छुड़वाना है। तो गुरु बोले एक हफ्ते बाद आना। एक हफ्ते बाद जब उनको बुलाया तो उन्होंने बुला करके बोला कि बेटा गुड़ मत खाना। बोली इसके लिए आपने एक हफ्ते बाद बुलाया, उसी दिन बोल देते। बोले उस समय मैं स्वयं खाता था, मेरे आचरण में था, मैंने भी छोड़ दिया तो इसको बोलूंगा असर करेगा। वही ठीक प्रधानमंत्री जी है। प्रधानमंत्री जी जो कार्य स्वयं करते हैं, जो बोलते हैं, वो स्वयं पहले करके दिखाते हैं। उन्होंने आठ बजे के पहले बिना जलपान किए सबसे पहले अपना मतदान किया। कहीं ना कहीं इससे जो है 140 करोड़ के जो देशवासी हैं उनको ये प्रेरणा मिलती है कि जो प्रधानमंत्री और बार बार अपील कर रहे हैं वोट की, वो सिर्फ कहते नहीं है, वो करके दिखाते हैं। तो हम लोग जो पिछले बार वोट परसेंटेज कुछ ना कुछ जो है किसी वजह से कम पड़ा था, इस बार मुझे लगता है प्रधानमंत्री जी की इस पहल को, प्रधानमंत्री जी की इस प्रेरणा से वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ा हुआ दिखाई देगा। और उत्तर प्रदेश के अंदर जिस प्रकार से समाजवादी पार्टी के अभी प्रवक्ता कह रहे थे, मुझे लगता है जैसे से रामगोपाल यादव जी बार बार एक ही बात को कह रहे हैं कि संविधान के साथ छेड़छाड़, भैया आपके अपने मुद्दे कहाँ हैं उत्तर प्रदेश के अंदर?
ठीक है सर,
उत्तर प्रदेश में आप अपने मुद्दों की बात कब करेंगे?
ठीक है सर, लौटूंगी।
लगातार आप संविधान की बात कर रहे हैं।
हमारे साथ अशोक यादव जी भी हैं, उनसे एक रिएक्शन लेना चाहेंगे जो कि बात संजय चौधरी जी ने की थी उस पर। अशोक जी, आप मुझे सुन रहे हैं? देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलसूत्र का और विरासत टैक्स का मुद्दा उठाया और आपके दो कैंडिडेट जियाउर रहमान बर्क ने शहाबुद्दीन और अतीक अहमद को अपना आदर्श बताया और मरिया आलम खान ने वोट जिहाद का मुद्दा उठाया।
जी जी कंचन जी सुना।
आपको लगता है ये मुद्दे आपस में जुड़ते हैं? pm modi के मुद्दे और आपके समाजवादी पार्टी के मुद्दे दोनों अलग दिशा में जाने वाले हैं।
कंचन जी देखिए, सबसे पहले जो अभी हमारे मित्र कह रहे थे, मोदी जी जो कहते हैं वो पहले अपने ऊपर ढालते हैं, अपने करके दिखाते हैं। तो मुझे लगता है कि ठीक इसका उल्टा करते हैं। मोदी जी जो कहते हैं वो तो पक्का नहीं करते हैं। आपने जो जो बातें सुनी हुई माननीय मोदी जी के मुंह से, एक भी बातें उन्होंने नहीं अपनाई। उन्होंने कहा था अजित पवार को लेकर के सत्तर हजार करोड़ के आरोपी को जेल में डालेंगे, उन्होंने भाजपा में डाल दिया।
आप वो छोड़िए ना, आप वो छोड़िए ना अशोक यादव जी, आपसे जो मैं पूछ रही हूं उसका जवाब दीजिए ना।
वो नहीं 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 मैं
मरिया आलम खान के बयान पर उनके जो उन्होंने अपनी चुनावी जनसभा में इतनी कट्टर बात बोली वोट जिहाद की, और जियाउर रहमान के बर्क के बयान पर आप क्या कहेंगे?
देखिए
आपको लगता है कि इससे वोट मिलेंगे समाजवादी पार्टी को?
कंचन जी, कंचन जी, कंचन जी, जैसे आपने कहा इसके पहले कि मोदी जी अपनी जीत को लेकर आश्वस्त है, अगर वो आश्वस्त रहते तो जिस तरह की भाषा का इस्तेमाल उन्होंने किया था कि कांग्रेस पार्टी सत्ता में आएगी तो अपने स-, आ, आपके सारे संपत्तियों को छीन करके एक धर्म विशेष को दे देगी, ये क्या है? मोदी जी क्या करना चाहते हैं? ये उनकी बौखलाहट को दिखा रहा है। वो देश में धार्मिक उन्माद फैला करके चुनाव जीतने की उनकी मंशा है। और वो आदर्श की बात करती हैं आप, मोदी जी के आदर्श कौन है? जो देश के पहलवान बेटियों का यौन शोषण करने वाला मोदी जी का आदर्श है। आज देखिए जो प्रज्वल रेवन्ना, प्रज्वल रेवन्ना जैसा जो मास रेपिस्ट है वो मोदी जी का आदर्श।